आदरनिय अद्धेश मवद आए ये सदन का सोभाग्य है कि आप दूसरी बाद इस आशन कर विराजमान हो रहे हैं आपको और इस पूरे सदन को मेरी तरब से मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ अदरनिय अद्धिक जी मेरी तरब से आपको शुप पामना है लेकिन इस पूरे सदन की तरब से भी आपको अनेक अनेक शुप कामना है अमरत काल के इस महत्वप्र कालखन में दूसरी बाद इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दाईत आपको मिला है और आपका पांच वर्स का अनुभव और आपके साथ हम लोगों का पांच साल का अनुभव हम सबका विश्वास है कि आप आने वाले पांच साल हम सबका मारदर्शन भी करेंगे और देश की आशा आपके छाय पूर्ण करने के लिए ये सदन अपना दाईत्व निभाने में आपकी बहुत बड़ी भूमी कर रहेगी अधेने देख जी हमारे सास्त्रों में कहा गया है कि विनम्र और व्यहवार कुशल व्यक्ति सभल सहरज रित्र होता है और आपको तो उसके साथ साथ एक मिठी मिठी मुष्कान भी मिली हुई है आपके चहरे को ये मिठी मिठी मुष्कान पूरे सदन को भी प्रसंद रखती है मुझे विश्वास है आप हर कदम पर नए प्रतिमान नए किरतिमान गड़ते आए है अठारवी लोगसभा में स्पीकर का कायरभार दुस्तरी जार सबालना यह अपने आप में बया नया रिकॉर्ड बनते हम देख रहे हैं त्री राम त्री बलराम जाखर जी वो पहले ऐसे अध्यख्टे जिन्हों पांच साल कायरकाल पूरा करके फिर दुबारा उनको स्पीकर बनने का आवसर मिला था उसके बाद आप हैं जिने पांच साल पूर्ण करने के बाद दुबारा इस पद पर आसिक होने का आवसर को गत बीच साल का एक ऐसा कालखन रहा है कि ज्यादा तर स्पीकर या तो उसके बाद चुनाव नहीं लड़े हैं या तो जीत करके नहीं आए हैं आप समझ सकते हैं कि स्पीकर का काम कितना कठीन है कि उसके लिए दुबारा जीतना मुश्किल हो जाता है लेकिन आप जीत करके आए हैं इसके लिए एक नया इत्याहत आपने गड़ा आदेनिया द्यक जी इस सदन में ज्यादा तर हमारे सभी माननिय सांसत आप से परिचित हैं आपके जीवन से भी परिचित है और पिछली बार मैंने इस सदन में आपके समझ में काफी कुछ बातें रखी भी थी और मैं आज उसको दोहराणा नहीं चाहता हूँ लेकिन मैं एक सांसत के रूप में और हम सभी सांसत के रूप में आप जिस प्रकार से एक सांसत के नाते काम करते हैं ये भी जानने योग्य है और बहुत कुछ सीखने योग्य है मुझे भी स्वास है कि आपकी कारशा है लिए एज़ा सांसद भी हमारे जो फर्स टाइमर सांसद है हमारे युवा सांसद है उनको जुरूर प्रेना देते आपने अपने कारक्षेत्र में समसद्य क्षेत्र में स्वस्त मा और स्वस्त स्विशू एक कमिट्मेंट के साथ जो अभ्यान चलाया है और सुपोशित मा इस अभ्यान को आपने जिस प्रकार से अपने छेत्र में प्राथ्मित्ता दे करके खुद को इन्वाल करके किया है वो वागई प्रेरक है आपने कोटा के ग्रामिट छेत्र में होस्पिटल नॉन मिल्स ये भी एक मानव सेवा का उत्तम काम जो राज़निती कामों के सिवाय करेंवाले कामों में आपने चुदा है वो भी अपने आप में गाउं गाउं लोगों को स्वात्त सेवाय पहुंचाने में मदद कर रहा है आप नियमित रुख से गरीबों को कपड़े, कंबल, मौसम के नुजार च्छाता की जरुते च्छाता, जूते ऐसी अनेक सुविधाए समाज के आखरी तप्के के जो लोग हैं उनको खोज-कूर्टिज के पहुचाते हैं खेलों में प्रोच्छान देना आपके खेत्र के युवकों में या अपने एक पादफिक्ता के रुप से काम उठाया है आपके पिछले कालकाल में, सत्रहवी लोगसभा में मैं कहता हूं कि संसदिय इतिहास का वो स्वनिम कालखन रहा है आपके अद्धिक्ता में संसद में जो अइतिहासिक निर्णे हुए आपके अद्धिक्ता में सदन के मादम से जो सुधार हुए है ये अपने आप में एक सदन की भी और आप की भी दिरासत है और भविश में सत्तर भी लोगसभा के समन्द में जब विश्ट्रेशन होंगे उसके विश्य में लिखा जाएगा तो भारत के भविश को नहीं दिशा देने में आपके अद्धिक्स्ता वाली सत्तर भी लोगसभा की बहुत बड़ी भुमिका रही है आदर्ण यद्धिक्जी सत्तर भी लोगसभा में नारी शक्ति मंदन अधिनियम 2023 जम्मू कश्मीर पुनरगठन विदेयक भारतिय न्याय सहीता भारतिय साच्छबिल भारतिय नागरिक सुरक्षा सहीता सामाजिक सुरक्षा सहीता डिजिटल परस्टनल डेटा प्रोटेक्शन विल मुस्लिम महला विभा अधिकार समरक्षन विदेयक ट्रांस जेंडर पर्संस, प्रोटेक्शन अब राइट्स बिन, कंज्यूमर प्रोटेक्शन बिन, डारेक्ट टैक्स, विवाद से विश्वास विधेक, सामाजिक, आर्थिक और राष्ट्य महत्पक एगे ऐसे कितने ही महत्पुन एत्यासिक कानूं, सत्रभी लोगसभा में आपकी अद्धिक्स्ता के अंदर इस सदन्य पारित किये हैं, और देश के लिए एक मजबूत नीव बनाई है, जो कारिया आजहादी के सत्तर साल में नहीं होए हैं, आपकी अद्धिक्स्ता में इस सदन्य इसको करके दिखाया हैं, आदरनिय अद्धिक जी, लोग कंत्र की लंबी आत्रा में कई पढ़ावाते हैं, कुछ अवसर ऐसे होते हैं, जब हमें किर्टिमान स्थापित करने का सौभागी मिलता है, सत्रवी लोगसभावें उपलब्धियां, मुझे पूरा विश्वास है, देश आज भी और भविश्य में उसका गवरोग करेगा, आज देश अपनी आकांच्छाओं की पूर्ति के लिए, भारत को आधुनिक बनाने की दिशा में जब, हर तरह से प्रयास हो रहे हैं, मैं मानता हूँ कि ये नया संसद भवन भी अम्रित काल के बविश्य को लिखने का काम करेगा, और वो भी आपकी अधिक्स्ता, नये संसद भवन में हम सबका प्रवेश आपकी ही अधिक्स्ता में हुआ, और आपने संसदिय कारप्रणाई को प्रभावी और जिम्मेदार बनाने का कई महत्वकुन फैसले लिए हैं, और इसलिए लोगतंत्र को मजबूती देने में मदद मिली हैं, लोगसभा में हम पेपरलेज डिजिटल व्यवस्ता से आज काम कर रहे हैं, पहली बार आपने सभी मानने संसदों को ब्रिफिंग के लिए एक व्यवस्ता खड़ी की, इससे सभी मानने संसदों को भी आवशक रेफरेंस मट्रियल मिला, उसके कारण सदन की चर्चा अधिक पूष्ट हुई और यह आपका एक अच्छा इनिसिट्यू था, जिसने संसदों में भी विश्वास पैदा किया खा, मैं भी कुछ कह सकता हूँ, मैं भी अपने तर्चे दे सकता हूँ, तो एक अपने अच्छी व्यवस्ता को विख्षित किया है, आदेनियर देख जी, जी ट्वेंटी भारत की सभलता के एक महत्वपों पृष्ट है, लेकिन बहुत कम चर्चा हुई है, वो है पी ट्वेंटी, और आपके नेत्रुतों में जी ट्वेंटी देशों के, जो पिठासिन अधिकारी हैं, स्पीकर्स हैं, उनका सम्मेलन आपके अधिक्सा में हुआ, और अब तक ट्वेंटी के जीतने सम्मेलन हुए, उसमें ये ऐसा अवसरताग दुनिया के सरवाधिक देश, आपके निमंत्रन पर भारत आए, और बहुत ही उत्त्म प्रकार के निर्णे उस समीट में हुए, और उसने विश्व में भारत की लोकतंत्र की जो प्रतिष्ठा है, उसको गव्रव देने में बहुत बड़ा रोल अदा किया है, आधर ये अधर जी, ये हमारा भवन, ये सिर्फ चार दिवारे नहीं है, हमारा ये संसत, एक सो चालीस करोड देश वास्यों की आशा का खेंद रहाएं, संसत की कारवाई, जबाब देही और आचरा, हमारे देश वास्यों के मन में लोकतंत्र के प्रतिष्ठा है, उसको और अधिक मजबुद बनाता है, आपके मार्दर्शन में, सत्रह भी लोकसभा, उसकी प्रोडक्टिविटी, पचीस साल के, हाइस लेबल पर, 97 परसंट रहे, और इसके लिए, सब मानिय सदस्य तो अभिनंदर के अधिकारी हैं, लेकिन आप विशेश अभिनंदर के अधिकारी हैं, कोरोना जैसे मुश्किल कालखन में, आपने, हर सांसद से व्यक्तिकत फोन पर बात करके, उनका हाल पूछे, कहीं किसे सांसद की बिमारी की खबर आई, तो आपने सदन के अधिक के नाते, व्यक्तिकत रुसके उसके जिनता की, और वो सभी दल के सांसदों से, जब मुझे सुनने को मिलता था, मुझे बड़ा गर्व होता था, कि जैसे आप इस सदन के परिवार के मुख्य के रुक में, उस कोरोना काल खन में भी व्यक्तिकत चिनता करते हैं, कोरोना काल में भी, आपने सदन का काम रुकने नहीं दिया, सांसद होने भी, आपके हर सुझाव को सर आंखों पर चड़ाया, किसी को उपर बैठने के लिए कहां, तो वो महां जाके बैठा, किसी को दूसरे जगा बी जाके बैठने के लिए, तो बुख भी बैठा, लेकिन देश के काम को किसी ने रुकने नहीं दिया लेकिन आपने यह जो फैसले की उसका परणाव है कि हम उस कठीन कालखन में भी कार्य कर पाए और यह खुशी की बात है कि कोरोना काल में सदन ने 170 परसंट प्रोड़क्टिविटी यह अपने आपने दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी ख़बर है अधनिय अद्देग जी हम सब चाहते हैं कि सदन में आचराउन सदन के नियमों का परणाव हम सब करे और आपने बड़े सटिक तरीके से संतुलिक तरीके कभी कटोरता के साथ भी फैसले लिए हैं मैं जानता हूँ कि ऐसे निर्णे आपको पीड़ा भी देते हैं लेकिन सदन की गरिमा और व्यक्तिक्यत पीडा के में आपने सदन की गरिमा को पसंद किया और सदन की परंपराव को बनाने का प्रयास दिया ये सहस्पुन काम के लिए भी आधनिय अध्यक जी आप अभिनंदन के अधिकारी हैं मुझे भी स्वास है आधनिय अध्यक जी आप तो सपर होने ही वाले हैं लेकिन आपके अध्यक्ता में ये अथारवी लोग सभावी बहुत सभलता पूरवक देश के नागरिकों के सपनों को पूर्ण करेगी मैं फिर एक बार आपको इस महत्वपून दाइत्व के लिए और देश को विकास की नई उचाहियों पर ले जाने वाले इस सदन के अध्यक्ता के लिए रजय से बहुत बहुत सुप्तामनाई देता हूँ बहुत बहुत बदाई देता हूँ